नमस्कार दोस्तों, shyam lca GS class में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बैडमिंटन से संबंधित जितने भी जीके जीएस प्रश्न बनते हैं, जो एसएससी, रेलवे, बिहार दरोगा और बिहार पुलिस एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा, इसलिए ये वीडियो को आप पूरा देखिएगा। ठीक है दोस्तों, तो मैं शुरू करता हूँ। देखिए बैडमिंटन, बैडमिंटन यानी जिस हिसाब से मैं बता रहा हूँ उस हिसाब से इसको आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये देखिए बैडमिंटन में आप याद रखिएगा कि एक Thomas Cup और Uber cup का आयोजन होता है। कौन सा? Thomas Cup और Uber cup. पूछेगा Thomas Cup का संबंध किससे है, तो बैडमिंटन से। याद रखिएगा। Uber cup का संबंध किससे है? बैडमिंटन से। लेकिन भूलिएगा नहीं, Uber cup जो होता है ना, महिलाओं के लिए होता है। महिलाओं के लिए कौन सी प्रतियोगिता है? Uber cup, नजर रखिएगा। और लेकिन पुरुष के लिए Thomas Cup. तो डायरेक्ट आपको पूछेगा कि Thomas Cup का संबंध किस खेल से है, तो बैडमिंटन से, नजर रखिएगा। Uber cup का संबंध किससे है? बैडमिंटन से, नजर रखिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। वर्ल्ड फेडरेशन बैडमिंटन का हेडक्वार्टर कहाँ है? कुआलालंपुर है। कहाँ? कुआलालंपुर कहाँ है? मलेशिया में। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा जो Thomas Cup है ना, पहले तीन वर्ष के बाद आयोजित होता है। कौन सा? Thomas Cup पहले तीन वर्ष के बाद आयोजित होता था। लेकिन इसी तरह Uber cup भी पहले तीन वर्ष, तीन वर्ष के बाद आयोजित होता था। लेकिन उन्नीस सौ चौरासी के बाद Uber cup को आयोजन दो वर्ष के बाद होना चालू हुआ। जैसे अभी दो हज़ार बाईस में हुआ, तो इससे पहले कब हुआ था? दो हज़ार बीस में हुआ था, याद रखिएगा। तो Uber cup कितने वर्ष के बाद आयोजित होता? अभी वर्तमान में दो वर्ष के बाद। और उसी तरह Thomas Cup पहले भी तीन वर्ष के बाद आयोजित होता था, लेकिन उन्नीस सौ बिरासी के बाद Thomas Cup भी दो वर्ष के बाद आयोजित होता था। पूछेगा Uber cup और Uber cup और Thomas Cup कितने वर्ष के बाद आयोजित होता है वर्तमान में, तो दो वर्ष के बाद, नजर रखिएगा। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Thomas Cup की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में। किसने किया? ए, जॉर्ज एलन थॉमस ने किया। जॉर्ज एलन थॉमस ने किया था। Thomas Cup की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ उनचास में, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है, और याद रखिएगा Uber cup की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। पहले Thomas Cup से संबंधित प्रश्न देख लेते हैं, सभी प्रश्न को देख लेते हैं। देखिए Thomas Cup तिहत्तर वर्षों के बाद पहली बार भारत जीता है। कब? Thomas Cup तिहत्तर वर्ष के बाद पहली बार भारत जीता है। कब? दो हज़ार बाईस में। याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तिहत्तर वर्ष के बाद दो हज़ार बाईस में Thomas Cup भारत जीता है, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण। यह दो वर्ष के बाद आयोजित होता है, नजर रखिएगा। लेकिन भारत जो Thomas Cup दो हज़ार बाईस में जीता वो कौन से देश को हरा के जीता? तो इंडोनेशिया को हरा के जीता। किस देश को? इंडोनेशिया। लेकिन भूलिएगा नहीं, अगर पूछे दो हज़ार के Thomas Cup के विजेता कौन सा टीम है? इंडोनेशिया, नजर रखिएगा। लेकिन इंडोनेशिया पूछे कितने बार अभी तक Thomas Cup जीत चुका है, तो चौदह बार। इंडोनेशिया कितने बार Thomas Cup जीत चुका है? तो चौदह बार। नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न है, इस पे नजर रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण। अभी देखिए महिलाओं का Uber cup का संबंध बैडमिंटन से, लेकिन ये किसकी प्रतियोगिता है? महिलाओं के लिए है। तो लेकिन पूछेगा कि Uber cup की शुरुआत कब हुई, तो Uber cup की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में हुई थी, याद रखिएगा। Uber cup भी दो वर्ष के बाद आयोजित होता है। दो हज़ार बाईस में कौन सा टीम जीता? तो दक्षिण कोरिया, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दो हज़ार बाईस में जो Uber cup था वो कौन से नंबर का संस्करण है? उनतीसवां नंबर का संस्करण है, इस पर भी नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और दो हज़ार चौबीस में Uber cup कहाँ होगा? मलेशिया में, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण question, Malaysia. Uber cup Betty Uber के नाम पर Uber cup का नाम रखा गया। पूछेगा Uber cup का नाम Uber cup किसके नाम पे पड़ा? बेट्टी उबेर के नाम पर पड़ा था, नजर रखिएगा। पहला Uber cup के विजेता कौन है? अमेरिका है, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। लेकिन Uber cup सर्वाधिक बार किसने जीता है? पंद्रह बार जीता है। कौन सा देश? चीन, याद रखिएगा। पंद्रह बार अभी तक Uber cup कौन सा देश जीता है? चीन। लेकिन इंडोनेशिया अगर पूछे तो चौदह बार। समझ Thomas Cup के विजेता कौन है? भारत, जो किस देश को हराया? इंडोनेशिया को, जो अभी तक Uber cup कितने बार जीत चुका है? Thomas Cup चौदह बार जीत चुका है। और चाइना सबसे ज़्यादा पंद्रह बार Uber cup जीता है, जो महिलाओं की प्रतियोगिता है, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अभी देखिए बैडमिंटन दिवस कब मनाते हैं? पाँच जुलाई को मनाते हैं, नजर रखिएगा। और ये जो बैडमिंटन है इसकी शुरुआत कब से हुई, शुरुआत किस देश में हुई? तो इंग्लैंड में, नजर रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कहाँ हुई इसकी शुरुआत? इंग्लैंड में, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अभी यहाँ ध्यान दीजिएगा कि दो हज़ार छब्बीस में विश्व बैडमिंटन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? दो हज़ार छब्बीस में विश्व बैडमिंटन की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और देखिए यहाँ समझने योग्य बातें हैं, इंटरनेशनल बैडमिंटन की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ चौंतीस में। लेकिन विश्व बैडमिंटन चैंपियंस की शुरुआत अगर पूछे ना तो उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में। लेकिन भूलिएगा नहीं कि जो इंडो बैडमिंटन जो राष्ट्रीय खेल है किस देश का? इंडोनेशिया का। किस देश का? इंडोनेशिया का, भूलिएगा नहीं। लेकिन एक क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट में देना है कि बैडमिंटन को एशिया खेल में कब शामिल किया गया, एशियाई खेल में कब शामिल किया गया, इसका जवाब आप कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। लेकिन यहाँ पे ये क्वेश्चन को भूलिएगा नहीं, बैडमिंटन को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में। लेकिन भूलिएगा नहीं कि सेबी को वैधानिक दर्जा कब दिया गया? उन्नीस सौ बिरानवे, जबकि सेबी की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। प्रकाश पादुकोण का संबंध किस खेल से? डायरेक्ट आपको एग्जाम पूछेगा कि प्रकाश पादुकोण का संबंध किस खेल से, तो बैडमिंटन से, नजर रखिएगा। लेकिन थोड़ा घुमा दे कि ऑल इंडिया बैडमिंटन में दो बार खेलने वाले भारतीय खिलाड़ी का नाम क्या है? तो प्रकाश पादुकोण है, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अभी देखिए बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष कौन है? हेमंत बिस्वा है। कौन है? हेमंत बिस्वा शर्मा है, नजर रखिएगा। और, और इसकी बैड, बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई? 1930 ईस्वी में, नजर रखिएगा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? नई दिल्ली है, इस पर भी नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और यहाँ समझिएगा कि जैसे आईपीएल की शुरुआत कब हुई? 2008 ईस्वी में आईपीएल, इंडियन प्रीमियर लीग। इसी तरह होता है प्रीमियर बैडमिंटन लीग, इसकी शुरुआत कब हुई? 2013 ईस्वी में, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। लेकिन 2013 से एक दो प्रश्न है, इस पे देख लीजिएगा कि नेशनल पीपुल्स पार्टी की स्थापना कब हुई? 2013 में। त्रिपुरा हाईकोर्ट की स्थापना कब हुई? 2013 में, नजर रखिएगा। भारतीय महिला बैंक की स्थापना कब हुई? भारतीय महिला बैंक की स्थापना 2013 में हुई थी। हालांकि दोस्तों क्या हुआ कि भारतीय जो महिला बैंक की स्थापना हुई थी 2013 में, इसको क्या किया गया? बंद कर दिया गया। 2017 में इसको बंद कर दिया गया, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो पूछेगा अगर भारतीय महिला बैंक की स्थापना कब हुई तो 2013 में, इसको कब बंद कर दिया गया? 2017 में ईस्वी में, नजर रखिएगा। नोटा को शुरू किया गया, नोटा, नोटा को कब शुरू किया गया? तो याद रखिएगा नोटा को शुरू किया गया 2013 में, इस पे भी इस पे भी नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। लोकपाल के लिए अधिनियम लाया गया कब? लोकपाल के लिए अधिनियम कब लाया? 2013 में, इस पे भी भूलिएगा, नजर रखिएगा जो आपके एग्जाम के। पुलेला गोपीचंद और साइना नेहवाल का संबंध किससे है? बैडमिंटन खेल से है, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब यहाँ समझिएगा कि बैड, बैडमिंटन जो आप लोग खेलते होंगे उसमें रैकेट की लंबाई कितना है? 26 इंच है। कितना है? 26 इंच है, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। New castle, new castle badminton club का नाम है। पूछेगा बैड, बैडमिंटन खेल का सबसे पुराना क्लब का नाम क्या है? तो न्यू कैस्टल बैडमिंटन क्लब है, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब देखिए समझिएगा आपको कि बैडमिंटन खेल से संबंधित कुछ कप होता है जो बार-बार एग्जाम में देखने को मिलता है, तो इसके लिए एक ट्रिक है। अगर वो ट्रिक अगर ये याद कर लेते हैं तो दोस्तों, तो आप यकीन मानिए आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं। एक सिंपल सा ट्रिक है, उस ट्रिक को आप समझिएगा पहले। ये ट्रिक क्या है? दीवाने सुर में थम के, थम के, दीवाने सुर में थम के नाच। इसका ट्रिक क्या है? दीवाने सुर में थम के नाच। मतलब ये ट्रिक अगर याद कर लेंगे तो यकीन मानिए आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। दीवाने, दीवाने से क्या होगा? अमृत दीवान कप का संबंध किससे? बैडमिंटन से। अमृत दीवान कप का संबंध किससे? डायरेक्ट आपको पूछेगा कि अमृत दीवान कप का संबंध किससे है, तो बैडमिंटन खेल से, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। दीवाने से तो हो गया अमृत दीवान कप। अब उसके बाद सूर में, सूर में सू से क्या होगा? सुदीरमन कप। सुदीरमन कप का संबंध किससे? बैडमिंटन खेल से है, नजर रखिएगा। र से रहमतुल्लाह कप का संबंध किससे है? बैडमिंटन खेल से है, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण है। और थम से क्या होगा? Thomas cup. Thomas cup का भी संबंध बैडमिंटन से, जो पुरुष के द्वारा आयोजित किया जाता है। थम के नाच, के और में साइलेंट है यहाँ। नाच में ना से क्या हुआ? नारंग कप। डायरेक्ट पूछा हुआ है कि नारंग कप का संबंध किससे?
बैडमिंटन खेल से, नजर रखिएगा। और चौ से क्या हुआ? चड्डा कप का संबंध किससे? बैडमिंटन खेल से है, नजर रखिएगा। Uber cup का संबंध भी बैडमिंटन खेल से है, नजर रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और एक चीज़ समझिएगा कि आपने सम, आपको ये याद होगा कि मैंने बताया कि Thomas Cup की शुरुआत उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में, नज़र रखिएगा। Uber cup जो महिलाओं की प्रतियोगिता है, महिलाओं के द्वारा खेला जाता है, इसका Uber cup का संबंध किससे? बैडमिंटन खेल से। लेकिन इसकी स्थापना पूछे तो उन्नीस सौ सत्तावन में। लेकिन एक कप की स्थापना बहुत बार पूछता है, वो कप भूलिएगा नहीं, कौन सा कप है तो याद रखिएगा दीवाने सुर, सु से क्या होगा? सुदीरमन कप। पूछेगा सुदीरमन कप की शुरुआत कब हुई तो उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, भूलिएगा नहीं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सुदीरमन कप की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ नवासी में। लेकिन यहाँ समझने योग्य बातें हैं जो पॉइंट मैं बता रहा हूँ। रैकेट की लंबाई कितनी होती है वो तो मैं बता दिया, बैडमिंटन खेल में रैकेट की लंबाई छब्बीस इंच, छब्बीस इंच। लेकिन सुदीरमन कप की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ नवासी में। लेकिन सुदीरमन उन्नीस सौ नवासी से तीन प्रश्न अगर याद कर लेते हैं तो यकीन मानिए आपको किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, तो पूछेगा जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में, भूलिएगा नहीं, महत्वपूर्ण। त्रिशंकु संसद का गठन कब हुआ? तो उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। त्रिशंकु संसद का गठन कब हुआ? उन्नीस सौ नवासी में। मतदाताओं की उम्र पहले क्या था कि चुनाव में वोट गिराने के लिए इक्कीस वर्ष था, लेकिन इक्कीस वर्ष से अठारह वर्ष कब किया गया? तो याद रखिएगा इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी का आलोक में मतदाताओं की उम्र इक्कीस से घटा के अठारह वर्ष किया गया। नजर रखिएगा दोस्तों, ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण था जो मैंने आपको बता दिया। ये सभी क्वेश्चन को आप जितना हो सके टाइम के हिसाब से रिवीजन भी कीजिएगा, अन्यथा भूल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आवे तो आप लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।